Welcome back to my channel Saifi's family. आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी Hyderabadi Chicken Dum Biryani की recipe. एकदम authentic recipe है। इस तरीके से जब आप Hyderabadi Chicken Dum Biryani बनाएंगे तो बहुत ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार होगी। जब कभी आपका मन hyderabadi biryani खाने का करता है तो आपको बाहर जाने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, आप इसको घर में इजीली बना सकते हैं। इसको कच्ची यखनी की biryani भी कहते हैं क्योंकि ये बहुत ज़्यादा इजी recipe है biryani की। इससे पहले भी मेरे चैनल पर Hyderabadi Chicken Dum Biryani की recipe अपलोड की हुई है, आप चाहें तो वहाँ जाकर चेक कर सकते हैं। बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप सभी से मेरी एक रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। पास में जो बेल आइकन का बटन है उसे भी प्रेस कर दें ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ मैंने डेढ़ के जी चिकन लिया है और ये विद बॉन है, आप चाहें तो बोनलेस भी ले सकते हैं। और इसको मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है और इसका पानी जो होता है एक्स्ट्रा वो मैंने निकाल दिया है। अब इसमें मैं डाल दूँगी ढाई सौ ग्राम दही और ये बिल्कुल फ्रेश दही है। एक चम्मच मैं यहाँ डाल दूँगी रेगुलर लाल मिर्च जो होती है उसके, और आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच नमक डाल दूँगी, या फिर यूँ कहें कि आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल सकते हैं। एक छोटी चम्मच मैंने यहाँ हल्दी पाउडर का लिया है, चार बड़ी चम्मच जिंजर गार्लिक पेस्ट, दो चम्मच मैंने यहाँ नींबू का रस लिया है, पाँच से छः हरी मिर्च को मैंने क्रश कर लिया है, आप चाहें तो इसका पेस्ट भी बना सकते हैं। और ये तीखी वाली हरी मिर्च है। तीन चम्मच मैंने यहाँ जो biryani मसाला है उसका लिया है और ये वाला biryani मसाला जो है ना वो होममेड है। अगर आपको इसकी recipe चाहिए तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट कमेंट कर सकते हैं। इस मसाले से biryani का जो टेस्ट है ना वो बहुत ज़्यादा अच्छा आता है। अब यहाँ मैंने एक कप भरकर धनिया और पुदीने की पत्तियाँ ली हैं और एकदम फ्रेश है ये, और उसको मैंने अच्छे से कट कर लिया था, वो मैं यहाँ ऐड कर दूँगी। ये biryani बहुत ज़्यादा टेस्ट टेस्टी बनती है, आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा इसको। अब यहाँ मैंने कुछ मसाले लिए हुए हैं जिसमें मैंने पाँच हरी इलायची, एक चम्मच ज़ीरा, छः लौंग, तीन पीस मैंने यहाँ दालचीनी के लिए हैं और इसको मैं इसके अंदर ऐड कर दूँगी। यहाँ मैंने पाँच मीडियम साइज़ की प्याज ली थी जिसको मैंने अच्छे से फ्राई कर लिया था और इसमें से मैंने थोड़ी सी प्याज बचा लिया है, बचा ली है, उसको बाद में लेयर में यूज़ करेंगे। यहाँ आधा कप मैंने दूध लिया है, दूध को मैंने अच्छे से उबाल कर ठंडा कर लिया था, वो भी मैंने यहाँ डाल दिया है। आधा कप ऑयल, और ये वही ऑयल है जिसमें मैंने प्याज को फ्राई किया था। अब इन सभी चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे ताकि ये जितना भी मसाला है ना वो जो चिकन के पीसेस हैं उसके ऊपर अच्छे से आ जाए।
आप चाहें तो चम्मच से भी इसको मिक्स कर सकते हैं, लेकिन मैं हाथ से कर रही हूँ क्योंकि अच्छे से मिक्स हो जाती हैं सभी सारी चीज़ें जो हैं ये। और ये वीडियो जो है मैं रात को बना रही हूँ क्योंकि मुझे सुबह biryani बनानी थी। आप चाहें तो biryani बनाने से दो तीन घंटे पहले भी चिकन को मैरिनेट कर सकते हैं, लेकिन अगर आप ओवरनाइट के लिए रखते हैं ना चिकन को तो biryani का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो मैं इसको रख दूँगी फ्रिज में। अब यहाँ मैंने एक भगोना लिया है और भगोने में मैंने तीन लीटर पानी लिया है और इसमें मैं कुछ मसाले डाल दूँगी। तो मैंने यहाँ तीन पीस दालचीनी के लिए हैं, एक चम्मच ज़ीरा, पाँच हरी इलायची और पाँच लौंग ली है। यहाँ मैं धनिया और पुदीने की पत्तियाँ भी ऐड कर दूँगी, इनसे इसका जो टेस्ट है वो पानी में बहुत अच्छा आता है। तो मैंने यहाँ ऐड कर दी है धनिया और पुदीना की पत्तियाँ। एक बड़ा चम्मच मैंने यहाँ नींबू का रस लिया है, जो टेबल स्पून होता है ना वो, और तीन से चार टेबल स्पून ऑयल डाल दिया है और एक चम्मच केवड़ा वाटर। नमक आप नमक का ख़ास तौर से ध्यान रखना है क्योंकि अगर नमक यहाँ कम रह गया तो चावलों में टेस्ट अच्छा नहीं आएगा, biryani का टेस्ट ख़राब हो जाएगा। और यहाँ मैंने पाँच से छः हरी मिर्च को बीच में से कट कर लिया था। नमक आप टेस्ट कर कर डालें। अब यहाँ मैंने एक, एक किलो चावल लिए थे जिसको मैंने एक घंटा पहले सोक कर दिया था और ये कच्चा बासमती लॉन्ग ग्रेन राइस है। कोशिश करें कि आप अच्छे ब्रांड के चावल लें और एक घंटा आपको सोक करके रखना है चावलों को। अब एक उबाल आने के बाद चावलों में हमें आ, मतलब दो हमें लेयर लगानी है। तो पहली लेयर जो है उसमें जो चावल हैं वो फिफ्टी परसेंट कुक होने चाहिए। तो इसमें अच्छे से उबाल आ गया आ गया है, आप देख सकते हैं। अब यहाँ मैं एक कप पानी निकाल लूँगी। ये पानी हमें biryani में डालना है जब हम लेयर लगाएंगे, ताकि उसका इसका जो टेस्ट है वो इस पानी में अच्छे से आ जाता है। तो अब मैं पहली लेयर लगा दूँगी क्योंकि फिफ्टी परसेंट तक चावल जो हैं वो कुक हो गए हैं। अब बाकी के चावल हैं हमें तीन मिनट के लिए एज इट इज़ कुक करने हैं ताकि वो सेवेंटी परसेंट तक कुक हो जाएँ। अब यहाँ मैंने एक तवा लिया है, उसको हाई फ्लेम पर मैंने गर्म कर लिया है गैस पर रखकर। और जो भगोना था उसमें मैंने चिकन के पीसेस लगा दिए हैं। मैं कैमरा ऑन करना भूल गई थी। और जो पहली लेयर है चावलों की वो मैंने यहाँ चिकन के पीसेस के ऊपर लगा दी है। और तीन मिनट चावलों को पकाने के बाद जो सेकंड लेयर है वो भी मैंने यहाँ लगा दी है। अब सारे चावल मैंने यहाँ ऐड कर दिए हैं। अब इसके ऊपर मैं डाल दूँगी धनिया और पुदीने की पत्तियाँ। यहाँ चार से पाँच हरी मिर्च को इस तरीके से कट कर लिया था, वो मैंने यहाँ ऐड कर दी हैं। प्याज जो बचा कर रखी थी वो भी यहाँ डाल दूँ डाल देंगे। मतलब बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है ये जो biryani है ना, आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ज़्यादा बड़ी अच्छी लगती है। अब यहाँ मैं ऐड कर दूँगी जो biryani मसाला मैंने बचा कर रखा था वो यहाँ मैं ऐड कर दूँगी। तवा जो है वो अच्छे से गर्म होना चाहिए।
अब एक, अब थोड़े से दूध को लेकर मैंने उसमें जो येलो कलर होता है वो ऐड कर दिया है। आप चाहें तो ऑरेंज भी डाल सकते हैं और दूध की जगह आप पानी भी ले सकते हैं, लेकिन दूध से जो है ना, जो चावल है ना वो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो जाता है। अब इस पॉइंट पर आप चाहें तो दूध के साथ आप जाफ़रान भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन वो ऑप्शनल है, आप स्किप कर सकते हैं। अब इसको ढक देंगे और मैं इस तरीके से इसको कपड़े से कवर कर दूंगी चारों तरफ से। आप चाहें तो आटे से भी कवर कर सकते हैं या फिर आप फॉइल रैप से भी कवर कर सकते हैं ताकि इसकी जो स्टीम है ना वो बाहर ना निकले। तो 40 से 35 से 40 मिनट हमको इसको लो फ्लेम पर एज इट इज़ पका लेना है। तो पैंतीस से 40 मिनट हो गए हैं। अब एक बार चेक कर लेते हैं। तो पानी जो था वो बिल्कुल परफेक्ट है, बहुत ज़्यादा मतलब टेस्टी बनी biryani, खुशबू आ रही है बहुत। आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो चेक कर लेते हैं एक बार कि चिकन के जो चिकन है वो अच्छे से गला है या नहीं। तो एक बार मैं आपको दिखा देती हूँ। तो यहाँ आप देख सकते हैं कितना मतलब कितनी ज़्यादा टेस्टी लग रही है biryani देखने में। तो मैंने यहाँ चिकन का एक पीस लिया है एक बार और इसको एक बार चेक कर लेते हैं। तो देखिए चिकन का जो पीस है वो एकदम अच्छे से टेंडर हुआ है। तो बस देखा आपने कितना ज़्यादा सिंपल है इस biryani को बनाना। बस थोड़ी सी प्रिपरेशन हमें करनी पड़ती है जो आप रात को कर कर रख सकते हैं और सुबह उठकर आप इस biryani को बना सकते हैं। तो biryani हमारी बिल्कुल गर्मा गर्म तैयार है और बहुत ज़्यादा टेस्टी बनी थी ये biryani. आप इस biryani की recipe को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि आपको मेरी biryani की recipe कैसी लगी। इसी तरह की और भी अच्छी अच्छी वीडियोज़ मैं आपके लिए ला, लाती रहूँगी। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें और मुझे आप लोगों के सपोर्ट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, प्लीज़ मुझे सपोर्ट करें। और इस biryani को आप रायते के साथ या चटनी के साथ इंजॉय करें, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। मिलती हूँ एक नई वीडियो के साथ।
Fearless.